Swami vivekananda बनते कैसे हैं? क्या आपने ईश्वर को देखा है? और पहली बार कोई व्यक्ति मिला जो आंखों में आंखें मिला के बोल रहा है हाँ मैंने ईश्वर को देखा है।
बड़े बड़े विद्वान लोग जो यू पी एस सी के कोचिंग चलाते हैं, ऐसे लोग ऑन रिकॉर्ड बोलते हैं कि उनको तो दो मिनट का समय दिया गया।
हम्म।
तो ऐसा इसी भ्रांतियां हैं या
उसको चार सौ वर्ष पूर्ण हो रहे थे, fourteen ninety two, eighteen ninety two, तो उसको लेते हुए एक पार्लियामेंट बुलाई गई थी।
ninety two हाँ हम्म
वो सिर्फ वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स नहीं थी, साइंस सेक्शन अलग था जहां निकोला टेस्ला भी लेक्चर दे रहे थे, उसी में एक एक भाग था वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स।
अलग, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, मैकॉले ने कहा था, मैकॉले के एटीन थर्टी फाइव के मिनट्स हैं, ऑनलाइन देख लीजिएगा।
हम्म
क्या तुम्हारे, मतलब इंडियंस, तुम्हारे जितने भी संस्कृत टेक्स्ट हैं वो वो हमारी जो हमारी जो टेक्स्ट है, हमारी जो लिटरेचर है, उसके बुक शेल्फ के बराबर है।
एक बुक शेल्फ के बराबर, एक बुक शेल्फ के बराबर।
ये मैकॉले ने कहा।
हाँ मैं कौन है ऑन रिकॉर्ड है।
अब हार्वर्ड का प्रोफेसर कह रहा है क्या तुम्हारे जितने विद्वान हैं दुनिया के, लिख के दे रहा है पत्र वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स के चेयरमैन को।
उसको भी थोड़ा के लेकर वो कहाँ मिले थे ऐसा पर्सन।
हाँ, तो वो स्वामी विवेकानंद को लिख रहे हैं वर्ल्ड पार्लियामेंट उनको, क्या तुम्हारे जितने भी विद्वान हैं उनकी बुद्धि और एक ये स्वामी विवेकानंद की बुद्धि बराबर है।
हाँ
आप सभी को नमस्कार। आप देख रहे हैं अपनी चौपाल का एक और एपिसोड। स्वामी विवेकानंदा नाम तो हम सबने सुना ही होगा। बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ बंगाल के कलकत्ता में माता भुवनेश्वरी देवी और विश्वनाथ दत्त जी के घर में नरेंद्रनाथ दत्त का जन्म होता है, जिनको बाद में हम स्वामी विवेकानंद के तौर पर जानते हैं। नमस्ते, मैं Nikhil Yadav vivekananda केंद्र का पूर्णकालीन कार्यकर्ता हूं और अभी वर्तमान में उत्तर भारत के युवा प्रमुख का मेरा दायित्व है और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से मैं अपनी पी एच डी कर रहा हूं। मेरे साथ में है आज चर्चा में डॉक्टर रणधीर, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से जिन्होंने अपनी डॉक्टरेट की है डिपार्टमेंट ऑफ अफ्रीकन स्टडीज से, और सर विवेकानंद केंद्र विश्वविद्यालय के संयोजक हैं।
तो स्वामी जी के ऊपर बहुत सारी चीजें हैं, काफी उत्सुकता उत्सुकता है लोगों के बीच में, खास करके युवाओं को लेकर के। तो इतने सारे प्रसंग हैं। तो अभी की जो चर्चा है, जो चौपाल में हम बैठे हैं, मेरे ख्याल से अगर उनके शुरुआती जीवन से शुरू करें या संक्षिप्त परिचय कह ले, बालकाल से लेकर के स्वामी विवेकानंद बनने तक, उस परिचय से उस संदर्भ में अगर हम अपनी बातचीत शुरू करें और उस विषय को रखें तो ज्यादा बेहतर होगा। तो मेरा सवाल आपसे यही है, या चर्चा का विषय है कि स्वामी जी की जो प्रासंगिकता है युवाओं में अभी वर्तमान समय में, और उनका संक्षिप्त जीवन परिचय।
एक तो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, क्या परिस्थिति व्यक्ति को बनाती है या व्यक्ति परिस्थितियों का निर्माण करता है?
बिल्कुल।
तो स्वामी विवेकानंद जिस कालखंड में उनका जन्म हुआ, आप देख रहे हैं कि seventeen fifty seven, seventeen sixty four, first battle of ये बैटल ऑफ बक्सर और बैटल ऑफ प्लेसी, उसके बाद ब्रिटिशर्स ने भारत में अपनी जड़ें मजबूत कर ली थी।
हम्म। हम्म।
उनको पहला धक्का मिला अठारह सौ सत्तावन में, वीर दामोदर सावरकर जी उसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कह रहे हैं। और उसी पॉइंट ऑफ टाइम में एक सोशल रिलीजियस मूवमेंट चलने लगी, जिसमें आप चाहे स्वामी विवेकानंद के ही प्रांत में अगर हम बात करें तो ब्रह्मो समाज, जिससे कहीं ना कहीं वो परिचय में थे, आत्मीय समाज, पार्था समाज, नामधारी निरंकारी, राधा स्वामी सत्संग, या हम नीचे जाएं तो हम देखते हैं कि आर्य समाज का उदय हो रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये टाइम पीरियड में स्वामी <coughs> स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था। स्वामी विवेकानंद की मैं कहूंगा क्या आंखें तब खुली जब वो श्री रामकृष्ण परमहंस के प्रत्यक्ष परिचय में आ गए थे। प्रत्यक्ष परिचय मतलब जो स्टार्टिंग के कुछ मिले मिलाप के बाद जब उन्होंने गुरु की ट्रेनिंग वाला पार्ट जब शुरू हो गया था।
हाँ, वो रोच वो प्रसंग बड़ा रोचक है, तो थोड़ा उसमें भी रखें क्योंकि जो अ, दर्शक हैं और जो खासकर युवाओं हैं उनके लिए थोड़ा।
वो स्वामी विवेकानंद का सिर्फ एक ही प्रश्न था, एक ही विषय था।
हम्म।
यू पी एस सी वाले का यू पी एस सी होता है यूथ के लिए, नौकरी करने वाले का नौकरी होता है। स्वामी विवेकानंद का एक ही विषय था, वो विषय था ईश्वर को देखना, और यही विषय लेके वो सबसे घूमते थे। और रविंद्रनाथ टैगोर के फादर के पास पहुंचे, देवेंद्रनाथ टैगोर के पास।
हम्म।
देवेंद्रनाथ टैगोर जी से <coughs> उन्होंने सीधा सीधा पूछा, आंखों से आंखें मिलाकर, आपने ईश्वर को देखा है? तो बोले नहीं मैंने तो नहीं देखा, लेकिन आप जरूर देख लोगे। बोले दत्त पागल बनाता है, क्योंकि ये एग्जैक्ट शब्द है क्या, जो मान ले वो विवेकानंद कैसा।
हम्म। विवेकानंद, बिल्कुल।
और फिर तीन प्रसंग हैं इसके। एक कहा जाता है क्या स्वामी विवेकानंद विलियम हिस्ट्री की क्लास में जो उनके प्रिंसिपल थे, उन्होंने उनको वो ट्रांस पढ़ा रहे थे।
हम्म।
ट्रांस मतलब समाधि का स्टेट।
हाँ।
तो उसको जानने के लिए क्या भाई थ्योरेटिकल तो मैं तुमको पढ़ा रहा हूं, अगर प्रैक्टिकल तुमको जानना है तुम श्री रामकृष्ण परमहंस दक्षिणेश्वर में एक सन्यासी बैठते हैं, साधु बैठते हैं, उनके पास जाओ और सीख सकते हो, देख सकते हो। दूसरा कहते हैं कि श्री रामकृष्ण परमहंस सुरेंद्रनाथ मित्र श्री रामकृष्ण परमहंस के एक डिसाइपल थे, उनके घर गए थे श्री रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद, वहां पर उनको पहली बार मुलाकात हुई थी।
हम्म।
एक और फाइंडिंग है जो बहुत कम लोगों को पता होगी, वो फाइंडिंग ऐसी है जो मेरे को रामकृष्ण जी की जो है अपना वचन अमृत, the gospel of Shri Ramakrishna Paramahansa, जो उनकी प्राइमरी पुस्तक है, उसमें पता लगता है कि स्वामी विवेकानंद के एक भाई थे, सगे भाई थे फैमिली में, राम।
जी। हम्म। जी। हाँ, परिवार।
राम ने नरेंद्र को <laughs> श्री रामकृष्ण से जोड़ा। तो ये तीन इंस्टेंस रहे। तो स्वामी विवेकानंद जब पहली बार दक्षिणेश्वर जाते हैं और श्री रामकृष्ण परमहंस से मिलते हैं और स्पष्टता से एक ही प्रश्न पूछते हैं कि आपने ईश्वर को देखा है?
देखा।
और पहली बार कोई व्यक्ति मिला जो आंखों में आंखें मिला के बोल रहा है हाँ मैंने ईश्वर को देखा है।
और देखा नहीं है, ऐसे देखा है जैसे तुम्हें देख रहा हूं, और आगे विषय क्लियर करा, तुम्हें भी दिखा सकता हूं। अब ह्यूम मतलब वेस्टर्न स्कॉलर्स को पढ़ने वाला, Indian scholars, western logic Indian logic, western history Indian history, western philosophy Indian philosophy को पढ़ने वाला, प्रेसिडेंसी कॉलेज में घूमने वाला, एक स्मार्ट जो जिम्नेजियम में जाता है नरेंद्र नाथ दत्त, इतना आसानी से थोड़ी मान लेगा कि हाँ भगवान को दिखा दोगे लेक्चर में।
सर विलियम के लेक्चर में बैठने वाला बैठने वाला।
तो आने वाले दिनों में, आने वाले छह वर्ष में श्री रामकृष्ण परमहंस ने, गुरु ने अपने जीवन से उनको दिखाया और विषय बिल्कुल क्लियर कर दिया।
जी।
शिव भावे जीव सेवा, वर्शिप the जीव है शिव, क्या सामने जो मनुष्य है वही ईश्वर है। और नरेंद्र तुमको, नरेन जो उनको प्रेम से कहते थे, नरेन तुमको भारत माँ का काम करना है, सिर्फ इसकी ही सेवा करनी है।
हाँ, जन्म का नाम नरेंद्र कर।
तो ये कॉन्सेप्ट Swami vivekananda को प्योरली समझ आ गया कि जो सामने मनुष्य है वही ईश्वर है, उससे बड़ा कुछ नहीं है।
जी।
और वही कार्य करने के लिए फिर वो भारत भ्रमण पर निकले।
नहीं। जी, तो जैसे हम अभी ये तो स्वामी जी को लेकर के जो अभी आ, बात है, ये तो उनका संक्षिप्त जीवन परिचय में हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से वो बने। एक और रोचक प्रसंग है कि किस तरीके से वो जिस ठाकुर के संपर्क में आते हैं, उनकी बात बताई जो अभी आपने बताई कि शिव भावे जीव सेवा, वहां से जो उनके जीवन में परिवर्तन आया और वो पैदल पैदल भारत के लिए निकल पड़े, फिर पश्चिम की तरफ जाते हैं, ये बड़ा रोचक प्रसंग है और इसमें काफी सारी त्रुटियां हैं। त्रुटियां क्योंकि भ्रांतियां हैं, बड़े बड़े स्कॉलर्स भी कहीं सुनी बातों पे चले आते हैं कि उन्होंने सुनने पे बोला तो उनको दो मिनट का समय दिया गया था, वो उन्होंने इतना अच्छा विषय रखा, ये ऐसा कुछ है नहीं।
हम्म हम्म
तो फैक्ट फाइंडिंग्स में जब हम देखते हैं चीजों को, जैसे स्वयं उन्होंने जो लिखा या ठाकुर ने जो उनके बारे में लिखा, उनके अपने गुरु भाइयों ने लिखा, तो ये स्पष्टता से जो चीजें हैं वो हमारे दर्शकों या देशवासियों के पास, दुनिया के सामने वो चीजें आनी चाहिए स्पष्टता के साथ। तो वो क्रमशः आप उन विषयों को लेकर के आइए कि कैसे वो भारत की तरफ निकलते हैं, फिर वेस्ट में जाते हैं और वहां से पश्चिम पे क्या प्रभाव पड़ता है उनका, तो आप वहां से,
हम्म प्रभाव श्री रामकृष्ण परमहंस जी ने अपना देह छोड़ा अठारह सौ छियासी में। Swami vivekananda के सामने बहुत बड़ा चैलेंज आ गया। श्री रामकृष्ण परमहंस जी के सोलह सन्यासी शिष्य थे। Swami vivekananda अकेले नहीं थे। स्वामी तुरियानंद, स्वामी अखंडानंद, स्वामी ब्रह्म ब्रह्मानंद, स्वामी सुबोधा सुबोधानंद, स्वामी विज्ञानानंद, ऐसा करके सोलह गुरु भाई। अब
और सभी एक से एक, एक से एक,
एक से एक, एक से एक, मतलब जैसे सचिन के नीचे बाकी लोग दब गए।
हाँ, क्रिकेट में, हाँ, सौरभ गांगुली के अपने रिकॉर्ड्स हैं।
राहुल द्रविड़ के अपने रिकॉर्ड्स हैं, सचिन तेंदुलकर कभी टेस्ट क्रिकेट में तीन सौ नहीं मार पाए, स, स, सचिन ने कभी तीन सौ नहीं स्कोर किया, लेकिन सहवाग ने दो बार स्कोर किया है।
हम्म, हम्म,
ऐसे उनका भी स्पिरिचुअल लाइफ या सोशल लाइफ बहुत इंपैक्टफुल है।
हम्म,
तो इनको एकत्रित करना, जैसे गुरु का गुरु ने अपना शरीर छोड़ा, ये अपने घर चले गए और ये डिसमेंटल हो गए, उनको एकत्रित करना और वराहनगर मठ एक सस्ती सी जगह ली, वहां पर उनकी ट्रेनिंग शुरू करना।
हम्म। हम्म।
ट्रेनिंग किस बात की? जूता सिलने से लेके उपनिषद के ज्ञान तक रेगुलर ट्रेनिंग। जो आप बाद में जो लोग देख रहे हैं इंपैक्ट, रामकृष्ण मूवमेंट का इंपैक्ट, मानसिक, यस यस यस, वो इंपैक्ट व्यक्ति के बताना।
शारीरिक, मानसिक, सांस्कृतिक, ये हर तरीके।
कहते ना कि व्यक्ति चुटकी में थोड़ी बन गया, वो ट्रेनिंग, अद्भुत ट्रेनिंग।
हम्म। हम्म।
और फिर स्वामी विवेकानंद को अठारह सौ सत्तासी में ये फील हुआ, क्या एक बड़े वटवृक्ष के नीचे छोटे वृक्ष समाप्त हो जाएंगे, इसलिए उन्होंने सोचा और फिर भारत का काम करना है तो भारत को देखना पड़ेगा। तो वो अठारह सौ सत्तासी में कलकत्ता से पैदल पैदल ही चल पड़े भारत भ्रमण के लिए। एक हाथ में श्रीमद् भगवत गीता, दूसरे हाथ में कमंडलू और परिव्राजक सन्यासी। परिव्राजक सन्यासी क्या होता है?
हम्म।
जिस तरफ उठेगा उस तरफ चल पड़ेगा।
इसको थोड़ा सा वो बताइए ताकि जो युवा हैं और खास करके, हाँ।
युवा, हाँ, एक सन्यासी अपना नाम बदलता है।
जी।
Swami Vivekananda was originally originally known as Vireshwar, Magireshwar, क्योंकि भगवान शिव के <coughs> स्वप्न में आए तो उनका नाम वीरेश्वर रखा।
Narendra Vireshwar जन्म का नाम, हाँ, मान माने से हाँ, वो स्वप्न में आए उनकी माता जी, वीरेश्वर रखा
उसके बाद कॉलेज में या स्कूल में जब नाम लिखा गया तो नरेंद्र ऑफिशियल नाम।
ना। जी जी।
अब जब नाम जब सन्यासी बनना होता है तो अपना नाम बदलना होता है। अब आप पूछोगे नाम क्यों बदलना होता है? क्योंकि नाम के साथ स्मृतियां होती हैं, नाम के साथ नाम के साथ दुख और सुख जुड़ा होता है, संबंध होते हैं।
हम्म। पुराने संबंध होते हैं, पारिवारिक संबंध होते हैं।
यस यस लेकिन एक सन्यासी के तौर पर आपको आगे बढ़ना होता है। तो स्वामी विवेकानंद का नाम रखा गया विविदिशानंद।
हम्म।
अभी विविदिशानंद तो बोला नहीं जाएगा, रोचक प्रसंग है।
हाँ, ये भी एक रोचक प्रसंग है।
तो फिर स्वामी विवेकानंद जब भारत भ्रमण पर निकलते हैं तो सबसे पहले वो उत्तर प्रदेश को कवर करते हैं।
हाँ, उसको बताइए।
अगर मैं उत्तर प्रदेश में बात करूं, चाहे वो काशी जाते हैं सबसे पहले, काशी, अयोध्या, वृंदावन, हाथरस, गाजीपुर, पवहारी बाबा से मिलते हैं, मेरठ, पूरा उत्तर प्रदेश जाते हुए वो उत्तराखंड जाते हैं जो उस समय उत्तर प्रदेश ही था।
हरी बाबा। जी।
उसके बाद वो दिल्ली होते हुए राजस्थान पहुंचते हैं।
हम्म।
राजस्थान में जब खेतड़ी के राजा अजीत सिंह उनको मिलते हैं तो कहते हैं, स्वामी जी आपका नाम विविदिशानंद नहीं बोला जाता, आपका नाम विवेकानंद रखना चाहिए।
आम जन जनमानस के जो है उसके मतलब जुबान पे जो है, हाँ, थोड़ा सा सम, वो आ रहा है।
मुंह पे आ सकता। तो राजा अजीत सिंह जो कि खेतड़ी के राजा थे, उन्होंने, और साफा भी स्वामी विवेकानंद को राजस्थान में मिला।
राजा थे। राजस्थान।
फिर स्वामी विवेकानंद आगे, आगे बढ़ते हैं, गुजरात, खांडवा होते हुए मध्य प्रदेश में, और उसके बाद महाराष्ट्र, बाल गंगाधर तिलक से मुलाकात होती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद होते हुए कर्नाटक, कर्नाटक से केरला, केरला से कन्याकुमारी।
हम्म।
कन्याकुमारी में तीन दिन तीन रात साधना करते हैं, twenty fifth, twenty six, twenty seventh of December eighteen ninety two.
हम्म। हम्म। हम्म।
पांच वर्ष भारत को देखने के बाद, पांच वर्ष भारत के गरीब से मिले, पिछड़ों से मिले, राजाओं से मिले, सबको देखा।
हम्म।
और राजाओं के महलों में भी रहे, पांच पांच दिन भोजन भी नहीं मिला, शरीर खत्म हो गया पूर्णतः, लेकिन लगे हुए हैं राष्ट्र के कार्य में।
हम्म। हम्म।
पांच वर्ष भारत को देखने के बाद भारत के ऊपर इंट्रोस्पेक्ट किया, तीन तीन दिन बैठकर भारत के भूत, वर्तमान और भविष्य पर। और वहां पर फिर वो बाद में अपने गुरु भाई को, रामकृष्ण नंद जी को वो लिखा हुआ पत्र कि while sitting on the last rock of India I hit upon a plan.
पत्र।
और वो प्लान वही था जो बाद में सुभाष चंद्र बोस कहते हैं क्या स्वामी विवेकानंद ने भारतीय नवसंतति के अंदर अपने अतीत के प्रति गर्व, अपने भविष्य के प्रति विश्वास और अपने स्वयं में आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की गौरव की भावना जागृत करी।
हम उस विषय पे भी आएंगे। चूंकि बात स्वामी जी की है तो अनायास ही हर बार मैं बार बार युवाओं पे जोर दे रहा हूँ कि वहां पे अभी आपने फ्लो में बता दिया कि वो निकले कलकत्ता से, अपने गुरु भाइयों को सब चीजें उन्होंने दे दिया और वो खुद ठाकुर के बताए हुए रास्तों पे कि चूंकि जीव की सेवा करनी है तो आपको देखना तो पड़ेगा, मिलना तो पड़ेगा, तो वो निकल पड़े। लेकिन आपने जो वो बताया पूरा उत्तर प्रदेश आए, तब के उत्तराखंड जो अल्मोड़ा, आज के उत्तराखंड में उस समय उत्तर प्रदेश, सब उसमें हाँ सबकी प्रिय काफी रोचक प्रसंग रहे।
अल्मोड़ा सबसे प्रिय जगह थी उनकी।
तो युवाओं को जो आजकल के खास करके युवाओं को ना, उनको भी ऐसा लगता है कि वो तो स्वामी जी थे, है ना, वो मतलब देव पुरुष थे, माँ काली की संतान थे, लोग भगवती का आशीर्वाद था ऐसा।
हम्म
लेकिन वो भी हम सामान्य लोगों जैसे हम लोग घर परिवार से निकलते हैं, आ, आप चूंकि आपने किताब भी लिखी है उसमें भी इस बात का जिक्र, तो वो काफी रोचक प्रसंग है कि एक सामान्य सन्यासी के तौर पे भी जैसे वो बनारस में थे तो वो एक बंदर वाला प्रसंग है कि कैसे किस तरीके से वहां भी स्वामी जी ने संदेश दिया।
हम्म यस
तो ऐसे पूरे संदेश जैसे आ, उस रॉक पे जाकर के जो है उनको जहां भी विवेकानंद शिला स्मारक बना हुआ है वहां से तो सब जान गए कि स्वामी जी क्या है। इस बीच में जो स्वामी जी का पूरा प्रसंग रहा है एक आम सन्यासी की, जैसे परिवारजक आपने बताया कि उठे और जिस दिशा में उठेगा उस दिशा में चल पाए, कुछ भी तय नहीं है, तो वो सारे विषयों को थोड़ा सा रखें ताकि युवाओं को भी पता चले कि वो क्या है, वो विषय क्या है।
हम्म एक तो हर जगह स्वामी विवेकानंद के लिए भी नवीन थी। स्वामी विवेकानंद ने हर जगह के बारे में जाना भी। प्रभु श्री राम जी का मंदिर बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है।
जी।
स्वामी विवेकानंद भी अयोध्या गए थे, अपने गुरु भाई के साथ ही गए थे, स्वामी अखंडानंद जी के साथ।
हाँ।
और वहां पर गए तो सरयू नदी के साथ माता सीता और प्रभु श्री राम के मंदिर में भी गए, वहां के महंत जी के साथ भी बैठे और वहां के साधु संतों से उन्होंने खूब रामचरितमानस सुनी, भगवान राम की खूब कथाएं सुनी।
कथा सुनी साधु संतों से जो,
और ये इम्पैक्ट आपको उनकी बात की टीचिंग्स में मिलता है। <coughs> सीखा यहाँ <coughs> सीखा यहाँ और संदेश दिया पश्चिम को।
अयोध्या।
रामायण लेक्चर तो उन्होंने कैलिफोर्निया में जाके दिया, अमेरिका में जाके दिया, अमेरिकन्स को बताया।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
हाथरस में उनको अपने पहले शिष्य मिलते हैं, बहुत सारे राजा उनको घर बुलाते हैं, बहुत सारी जगह ऐसा हुआ क्या शरीर बिल्कुल टूट गया, खत्म हो गया।
हम्म।
स्वामी विवेकानंद हमारी तरह एक सिस्टमेटिक लाइफ नहीं जी रहे थे क्या यहाँ पे टेबल होगा, हम बैठेंगे, लिखेंगे, पढ़ेंगे।
हम्म।
स्वामी विवेकानंद को कितने ना कितने दिन पेड़ के नीचे सोना पड़ा। अगर विवेकानंद को अगर युवाओं को समझना है तो एक दिन अपने पास वाले पेड़ के नीचे एक रात, अपने घर के पास वाले पेड़ के नीचे एक दिन रात बिता दो, स्वामी विवेकानंद कुछ अंश आप समझ पाओगे।
समझना। हाँ।
तो इसलिए वो फिर राजस्थान में गए तो राजस्थानी भाषा, उत्तर प्रदेश में गए तो वहां के लोकल लोकल भाषा, तो वो आत्मसात करना।
हाँ। लोकल।
तो तभी तो जब पश्चिम में गए तो भारत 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 हो गया सब, और जिसके बारे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो पुस्तक से तो, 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 थोड़ी रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
हम्म।
हम भारत को समझेंगे पुस्तक से, दो पुस्तकें पढ़ ली और बोलेंगे क्या भाई भारत ऐसा है, भारत वैसा है, ये प्रांत ऐसा है, वो प्रांत ऐसा है।
पुस्तक से। हम इतिहास का नॉलेज है, भारत का इतिहास होता है। यहाँ लोग ऐसे हैं, इसमें ऐसा
तो स्वामी विवेकानंद के ऊपर जो आप रिसर्च में कहेंगे एम्पेरिकल डेटा था सारा, एम्पेरिकल डेटा था, तो वो उनको बताता है।
एम्पेरिकल डाटा था। हाँ।
और फिर वो आगे बढ़ते हैं क्या ये जो क्षति पहुंची है, क्योंकि ब्रिटिशर्स का राज था, क्रूरता थी।
हम्म। हम्म।
तो स्वामी जी कहते हैं क्या किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे भी एक करोड़ से ज्यादा ब्रिटिशर्स भारत में नहीं रहे, हम तीस करोड़ थे, फिर भी हम दब गए, फिर भी हम दबाए गए, हम कुचले गए।
हम्म। हम्म। कुछ नहीं।
तो उसके कारण पे उन्होंने चिंतन किया और भारत का सम्मान पुनः प्रतिष्ठित हो, कुछ मैं पैसा लेके आऊं सेवा के लिए और कुछ डिसाइपल्स लेके आऊं, उसके लिए वो पश्चिम में गए।
हम्म। पश्चिम। तो जब पश्चिम में जाते हैं स्वामी जी, और वहीं से स्वामी विवेकानंद जो है वो घर घर तक पहुंचते हैं, दुनिया के घर घर तक पहुंचते हैं। वहां से उनको वो जो जब पश्चिम में वो अपना धर्म संसद में बोलने जाते हैं, उस विषय को लेकर के जो अदर जैसे बौद्ध धर्म वाले भी थे वहां पे, क्रिश्चियनिटी का तो थे ही, क्रिश्चियन के जो उस समय खास करके कैथोलिक जो होते हैं वो अपनी सुपरमेसी दिखाने के लिए धर्म शास्त्र, तो वो तो अंदाजा भी नहीं लगा रखे होंगे कि एक सन्यासी आएगा और इस तरीके से जो है आ, हमें भी उसकी हाँ में हाँ में मिलानी पड़ेगी और इस तरह।
Yes yes
तो वो जो विषय था पश्चिम में और वो किस तरीके से फैला, क्योंकि वहां से उनकी एक शिष्या मिलती है मार्गरेट नोबेल, जिसको हम लोग जानते हैं Bhagni Nivedita के नाम से।
yes.
तो वो पूरा प्रसंग जो है आप आ, रखें तो ज्यादा बेहतर हो।
World parliament <coughs> Swami Vivekananda के बारे में जिसने भी सुना है वो ये जरूर जानता है कोई सन्यासी गए थे और वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स हुआ था, उसमें कुछ बोला है।
हाँ हाँ, काफी भ्रांतियां भी हैं, जीरो विषय पे बोल दिया तो दो मिनट के लिए, और ये बड़े बड़े विद्वान लोग जो यू पी एस सी के कोचिंग चलाते हैं, ऐसे लोग ऑन रिकॉर्ड बोलते हैं कि उनको तो दो मिनट का समय दिया गया।
क्रांतियां भी। हम्म हम्म
तो ऐसा इसी भ्रांतियां हैं या इस जो हो सकता है वो भी मिसफैक्ट हो, क्योंकि ऐसा तो किसी ने अध्ययन किया नहीं है।
हम्म हम्म।
तो उस विषय पे कि एग्जैक्टली क्या था।
चौदह बानवे में क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका को डिस्कवर किया था।
हम्म।
हम तो नहीं मानेंगे क्योंकि रेड इंडियंस वहां पहले से रहते थे,
जी। हाँ, आप इतिहास के विद्यार्थी हैं तो थोड़ा उस विषय उस हिसाब से।
तो हम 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 उस उस चिंतन से नहीं मानेंगे।
जी।
उसको चार सौ वर्ष पूर्ण हो रहे थे, चौदह बानवे, अठारह बानवे, तो उसको लेते हुए एक पार्लियामेंट बुलाई गई थी।
हम्म। नाइन्टी टू। हाँ। हम्म।
वो सिर्फ वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स नहीं थी, साइंस सेक्शन अलग था जहां निकोला टेस्ला भी लेक्चर दे रहे थे, उसी में एक एक भाग था वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स।
अलग। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
ये सत्रह दिन तक चला, ग्यारह से सत्रह सितंबर अठारह तिरानवे।
जी। थ्री। हाँ।
तो स्वामी विवेकानंद ने वहां पर एक लेक्चर नहीं दिया, वहां पर छह लेक्चर दिए।
हम्म।
स्वामी विवेकानंद जब वेस्ट में पहुंचे तो उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज था कि उस वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कोई ना कोई कार्ड हो चाहिए होगा, किसी ना किसी संस्था का, किसी ऑर्गेनाइजेशन का।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म।
तो स्वामी विवेकानंद वो कर नहीं सकते थे, था नहीं, और समय बहुत कम था।
हम्म। हम्म।
स्वामी विवेकानंद को सिर्फ और सिर्फ आने वाले दो महीने में ठंड और भूख का ही सामना नहीं करना पड़ा, उनको रंग रंगभेद का भी सामना करना पड़ा।
हम्म।
कोई उनको कहता यस, कोई उनको कहता था you black, तो कोई कहता था you nigger.
नस्लीय भेदभाव भी है। निगर। हम्म।
और स्वामी विवेकानंद को कुछ युवाओं ने हमला भी करने की कोशिश करी उनके ऊपर।
हम्म।
और ये सब सहते हुए वो जॉन हेनरी राइट से मिले। जॉन हेनरी राइट उस समय एक ग्रीक के प्रोफेसर थे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में।
जी।
उन्होंने स्वामी विवेकानंद के साथ कुछ संवाद किया तो उन्होंने कहा कि स्वामी विवेकानंद आपको वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो स्वामी जी ने उनको कहा कि मेरे पास तो कुछ है नहीं। वो अपने हाथ से लिखे हुए पत्र में देते हैं वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स के हेड को। अच्छा, मैकॉले ने कहा था, मैकॉले के अठारह थर्टी फाइव के मिनट्स हैं, ऑनलाइन देख लीजिएगा।
हम्म। हम्म।
क्या तुम्हारे, मतलब इंडियंस तुम्हारे जितने भी संस्कृत टेक्स्ट हैं वो वो हमारी जो हमारी जो टेक्स्ट है, हमारी जो लिटरेचर है, उसके बुक शेल्फ के बराबर है।
हम्म। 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 एक बुक शेल्फ के बराबर, एक बुक शेल्फ के बराबर।
ये मैकॉले ने कहा।
हाँ, मैं कौन है ऑन रिकॉर्ड है।
अब हार्वर्ड का प्रोफेसर कह रहा है कि तुम्हारे जितने विद्वान हैं दुनिया के, लिख के दे रहा है पत्र वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स के चेयरमैन को।
हम्म। हम्म। उसको भी थोड़ा क्लियर कर, वो कहाँ मिले थे ऐसा प्रश्न।
हाँ, तो वो स्वामी विवेकानंद को लिख रहे हैं वर्ल्ड पार्लियामेंट उनको कि तुम्हारे जितने भी विद्वान हैं उनकी बुद्धि और एक ये स्वामी विवेकानंद की बुद्धि बराबर है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी, बराबर।
तो वो डिसमेंटल स्वामी जी ने किया।
हम्म।
वो स्वामी विवेकानंद को पत्र लिखते हैं, वहां से स्वामी विवेकानंद वर्ल्ड पार्लियामेंट रिलीजन्स में पहुंचते हैं। फिर से उनको वो पर्ची गुम हो जाती है।
हम्म। हाँ, खो जाती है।
ये मैं दस सितंबर की बात कर रहा हूँ, ग्यारह सितंबर को स्वामी विवेकानंद अपना लेक्चर देने वाले हैं और वो एक डब्बे में सोते हैं क्योंकि बाहर सोएंगे तो अमेरिका में पुलिस उठा ले जाएगी।
जा। हम्म। हम्म। सोते। पूरा हाँ, वो बॉक्स होता है, उस बॉक्स में रात।
फिर आता है वो ऐतिहासिक दिन ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे।
हम्म। क्या सीता।
उस दिन स्वाभाविक है जो आपने सही कहा, स्वामी विवेकानंद का उदय होता है, लेकिन स्वामी विवेकानंद का उदय नहीं होता, उस दिन भारत का उदय होता है। वर्षों के बाद जो आग छत्रपति शिवाजी महाराज ने लगाई थी, वो स्वामी विवेकानंद ने अंगीकार करी, वो वहां पर प्रकटित हुई थी।
हम्म। हम्म।
स्वामी विवेकानंद उस समय पहुंचते हैं। अलासिंगा पेरुमल उनके शिष्य का लिखा हुआ एक पत्र है दो नवंबर अठारह सौ तिरानवे को, और उसमें सब लिखते हैं, मैं माता सरस्वती का आशीर्वाद लेकर स्टेज पर चढ़ा, सब बाकी लोग वहां पर स्वामी विवेकानंद लिखते हैं, अलासिंगा पेरुमल को लिखा हुआ ये पत्र ऑनलाइन अवेलेबल है।
जी। हम्म। स्वामी जी लिखते हैं अपने पत्र जी। हाँ, हम्म, ऑनलाइन।
अलासिंगा पेरुमल लिखेंगे दो नवंबर अठारह सौ तिरानवे को शिकागो के दो दो महीने बाद, माता सरस्वती का आशीर्वाद लेकर मैं स्टेज पर चढ़ता हूं।
जी जी जी।
वहां पर सभी जो लोग थे वो अपना पत्र पहले से लिख के आए थे, मैं अकेला था जो लिख के नहीं लेके गया था स्पीच।
हम्म।
और मात्र मेरे पांच शब्द, my dear sisters and brothers of America, और पांच हजार लोग आगे सामने ताली मारते हैं।
शायद यहीं से जो वो दो मिनट की उनकी लगातार तालियों का गर्जन है, जो सात हजार लोग बैठे थे, यहीं से लोगों ने वो उठा लिया कि उनको दो मिनट का मौका मिला, दो मिनट का मौका मिला, शायद यहीं से।
यस, <coughs> समझ तो welcome address दो मिनट का ही था।
जी जी।
उसके बाद ये मेन लेक्चर नहीं था, मेन लेक्चर हुआ उन्नीस तारीख को, उन्नीस सितंबर को, पेपर ऑन हिंदुइज्म, जिसके लिए स्वामी विवेकानंद गए थे।
हम्म हम्म। वो विषय क्या था? हाँ। हम्म
फिर बीस तारीख को religion not the crying need of India, पश्चिम को छाती पे चढ़ के और बता रहे हैं कन्वर्ट करने के लिए लोगों को मत भेजो, शर्म आनी चाहिए तुमको।
हम्म। वो पहला पहला हम्म चलो। हम्म
और वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स का उनका पहला लेक्चर जहां स्वामी विवेकानंद कह रहे हैं, we not only believe in universal tolerance but universal acceptance, we accept all religions as true.
hmm, जिसको आजकल लोग ब्रदरहुड का नाम दिए हुए हैं, उसकी बात स्वामी जी विवेकानंद ने की, ये जो ब्रदरहुड की बात चलती है।
Brotherhood कहते हैं। हाँ, ब्रदरहुड बहुत ही संकुचित सोच है।
हाँ, Islamic brotherhood, brotherhood, हाँ, brotherhood, ब्रदरहुड,
Islamic brotherhood, Christian brotherhood, caste का ब्रदरहुड। स्वामी विवेकानंद ने सब कुछ खत्म कर दिया। स्वामी विवेकानंद ने कहा यूनिवर्सल ब्रदरहुड, और पश्चिम को ये समझ नहीं आया, बोल क्या गए कि ये तो हम सोचे नहीं, क्योंकि लोग सोच रहे थे, स्वामी विवेकानंद के शब्द मेरे शब्द नहीं है, काफिरों का मेला लगाया गया था और क्रिश्चियनिटी को विश्व का धर्म साबित करने की बात हो रही थी।
सनातन में कोई ब्रदरहुड, यूनिवर्सल बोल क्या। हम्म हम्म, सर्वश्रेष्ठ जी।
क्या मैं श्रेष्ठ हूं, मैं श्रेष्ठ हूं, सब अपना गुणगान कर रहे हैं।
हम्म
वहां पर एक व्यक्ति उठता है और कहता है we not only believe in universal tolerance but universal acceptance. झेलो मत, स्वीकार करो, हमने किया है। जब रोमन टायरनी की वजह से लोग भाग गए, हमने हमारे दक्षिण भारत में जोरोस्ट्रियंस को जगह दी।
हम्म, जगह नहीं। हम्म
जहां जहां लोगों को संपूर्ण विश्व में जिस पंथ को भगा दिया गया, हम हमारे हमारे भारत में उनको जगह दे रहे थे, हम उसको जीते हैं।
हम्म
ये कॉन्सेप्ट स्वामी जी ने पश्चिम को, पश्चिम समझ नहीं पाया ये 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 बोल क्या रहे हैं। और करते करते Swami Vivekananda world parliament religions के सबसे बड़े वक्ता बन गए। जिस स्वामी विवेकानंद को पिछले दिन <coughs> बाहर डब्बे में सोना पड़ा, वो उन स्वामी विवेकानंद के बड़े बड़े होर्डिंग्स लग गए।
हम्म। वो जाकर के कहते हैं कि my dear sisters and
हाँ, brothers of America, बड़े बड़े होर्डिंग लग गए, अखबारों में हेडिंग आने लगी।
जिनको कल तक लोग ब्लैक और निगर बोल रहे थे, उनका विशाल हृदय।
यस यस, अब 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 अखबारों में हेडिंग आ रही है, a Hindu monk with bright eyes, masculine body, perfect English.
हाँ। hmm hmm perfect English.
तो जो Swami vivekananda को कल कोई पूछ नहीं रहा था।
ये हम्म हम्म
अच्छा, लोग अब डॉलर खर्चने को तैयार हैं, उनको छूने को तैयार हैं, उनके लेक्चर्स ऑर्गेनाइज करने को तैयार हैं, लेकिन Swami vivekananda को स्पष्ट पता था कि मुझे मेरे को अपना क्या कार्य करना है।
हम्म, सुनने के लिए। हम्म हम्म
वो वेदांत के प्रचार प्रसार में लगे रहे। वो चाहे अमेरिका हो, उसके बाद वो इंग्लैंड गए जहां उनको Bhagni Nivedita मिली, फिर चाहे वो ज, आ, आगे बढ़ते हैं, चाहे जर्मनी हो, चाहे स्विट्जरलैंड हो, कॉन्स्टेंटिनोपल, इजिप्ट तक भारतीयता का झंडा साढ़े तीन वर्ष में Swami vivekananda का भारत का जो चित्र था, कह तो सांप सपेरों का देश है, Swami vivekananda ने वो चित्र बदल दिया।
हम्म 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 हम्म,
क्या पश्चिम को देने के लिए भी भारत को कुछ है? कुछ नहीं, बहुत कुछ है।
बहुत कुछ है।
जो सिस्टर क्रिस्टीन लिखती है, यस, Swami vivekananda की एक शिष्या है सिस्टर क्रिस्टीन, वो लिखती है, millionaires and billionaires were happy to sit on his feet and listen to the lectures of Vedanta, Shrimad Bhagavad Gita and the Vedas.
जो विश्व संदेश
Swami vivekananda क्या, Swami vivekananda किस पे लेक्चर करते थे? वेदों पे।
वेदों पे। हाँ।
अच्छा, Swami vivekananda की एक खासियत, और ये हमको समझना पड़ेगा ब्रॉडर प्रोस्पेक्टिव में,
हम्म
हर व्यक्ति कहता है ये मैंने किया। मैंने भी एक पुस्तक लिखी है, नाम लिख दिया Nikhil Yadav, क्या मेरे थॉट्स हैं, मेरा क्या है, सारा Swami vivekananda का है।
हम्म Nikhil Yadav, स्वाभाविक, हाँ।
Swami vivekananda कहते हैं मेरा कुछ भी नहीं है, जो भी मैं बोल रहा हूं it has all come out of the Vedas, the Shrimad Bhagavad Gita and the Upanishads.
Gita
Swami Vivekananda ने सिर्फ उसको ट्रांसफॉर्म करके जो समझ आ रहा था भारत को और पश्चिम को उस समय, उसको उस प्रकार से उसको
वर्तमान के समय के कालखंड के उसमें जो वेदों की प्रासंगिकता थी, उन्होंने अपने लेक्चर अपने शब्दों के माध्यम से रखा, कोट करते हुए।
यस यस और कोट करते हुए कोट करते हुए हमने बोला हमारे वेदों में ऐसा कहा गया है, और फिर वो, और अब तो जो कंप्लीट वर्क्स है उसमें तो वो बताया हुआ कौन सा श्लोक है, वो भी नीचे।
हाँ, ऐसा नहीं कि हमने बोला, हमने ऐसा कहा। जी जी।
तो Swami vivekananda ने उसको अंगीकार कर लिया था चीजों को, और वो इस कार्य में लगे रहे। अब एक चैलेंज आता है, चैलेंज ये है कि भैया जब प्रसिद्ध हो जाते हो तो पश्चिम ने आपको उठा लिया, अब वो भारत जिसको छोड़ के आए थे उसकी याद बची या नहीं बची?
हम्म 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 याद बची है।
हार्वर्ड यूनिवर्सिटी बुला रहे कि प्रोफेसर बन जाओ, फिलोसफी वाली चेयर के हेड बन जाओ, दुनिया का सबसे अमीर आदमी रॉकफेलर वो आपसे मिलने की कोशिश कर रहा है, निकोला टेस्ला उस समय के बड़े साइंटिस्ट, दुनिया के बड़े फिजिसिस्ट जो अपनी लैब से बाहर नहीं निकलते, वो आपके लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं।
हम्म प्रोफेसर बन। हम्म हम्म हम्म
सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ डॉलर खर्च के लोग आपकी क्लासेस अटेंड कर रहे हैं।
जी, मेरा अगला सवाल आपसे इसी विषय पे था कि जब स्वामी जी की बात आती है तो हमने फिलोसॉफी की बात कर ली, वेदों की बात कर ली, श्रीमद् भगवद गीता की बात कर ली। अभी आपने एक फिजिसिस्ट का नाम लिया है, नाम लिया, तो उनका निकोला टेस्ला, विज्ञान पे भी उनका बहुत प्रभाव रहा है स्वामी जी का, और भारत में बहुत उनका तगड़ा योगदान रहा है, और अभी वो नंबर वन इंस्टीट्यूट है।
हम्म हम्म यस हम्म हम्म
वो प्रसंग बताइए।
ओह, Swami vivekananda जब शिकागो जा रहे थे तो रास्ते में उनको जमशेदजी टाटा मिले।
जमशेदजी टाटा उस समय जापान जाकर कोई साइंस इंस्टीट्यूट,
भारत के उसमें बड़े उद्योगपति थे, बड़े उद्योग, हाँ, बड़े उद्योगपति।
उद्योग उद्योगपति है, टाटा का जो लिनेज है पूरा अद्भुत लिनेज है, तो वो वहां पर कुछ काम करना चाह रहे थे। स्वामी विवेकानंद ने कहा भारत में करिए।
हम्म।
अब बात इतनी हुई, ज्यादा नहीं हुई, बोट पर सारी स्वामी विवेकानंद वहां चले गए।
हम्म।
बाद में जमशेदजी टाटा का हाथ से लिखा हुआ पत्र, आई I S C Bangalore की बात कर रहे हैं, देश का नंबर इंस्टीट्यूट है, Indian Institute of Science Bangalore, उसकी वेबसाइट पे हिस्ट्री लिख दीजिएगा, history of I I S C Bangalore, हाथ से लिखा हुआ पत्र है जमशेदजी टाटा का, क्या स्वामी विवेकानंद आप इसको लीड करिए।
जी, number one.
स्वामी विवेकानंद ने कहा कि इन चीजों को लीड करना है,
वो जो आइडिया था वो स्वामी जी, उन्होंने आइडिया डाला जमशेदजी टाटा के दिमाग में।
स्वामी विवेकानंद ने दिया था टाटा को, यस। और Bhagni Nivedita उस इंस्टीट्यूट के लिए जो मैसूर के राजा थे और इन सबके साथ प्रयास करके वो इंस्टीट्यूट खड़ा करवाती है, तो Bhagni Nivedita का बहुत बड़ा इंपैक्ट रहा। साइंस का इंपैक्ट यहां तक लिमिटेड नहीं है। जगदीश चंद्र बोस के लाइफ में स्वामी विवेकानंद का इंपैक्ट रहा, Bhagni Nivedita का इंपैक्ट रहा, स्वामी विवेकानंद की अन्य डिसाइपल्स का पेटेंट लेने तक, पैसे तक देने का इंपैक्ट रहा विज्ञान।
मतलब विज्ञान पे, not even वेदांत पे, विज्ञान पे भी इतना प्रभाव है कि अभी भी भारत जो है उनका दिया हुआ और उन वहां से प्रोड्यूस किए हुए स्कॉलर्स जो है देश दुनिया में वो नाम कर रहे हैं।
यस, इतना प्रभाव, यस, स्वाभाविक।
अच्छा, दूसरा अ, जो प्रश्न था वो ये था कि स्वामी जी का आ, हम जो कालखंड देखते हैं उनके समय का, उस समय भारत चूंकि गुलाम था, उन्होंने काफी सारे काम किए और जब वो पश्चिम से आते हैं उस समय भारत में एक नया माहौल तैयार हो रहा था स्वतंत्रता को लेकर के। तो आप जितने बड़े नाम देखिए, चाहे वो आपको सुभाष चंद्र बोस हो, बाल गंगाधर तिलक जी हो, या अपने जिनको हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, इन सब के ऊपर और इन सब ने उनका जिक्र किया है, है ना।
हम्म,
राष्ट्रकवि ने भी अपनी किताब, दिनकर जी ने भी अपनी किताब में उनका जिक्र किया है कि ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ दूसरा, उन्होंने वो अपनी किताब।
यस यस,
तो जो प्रभाव रहा है स्वामी जी का, क्योंकि उसको एक एंगल से लोग देखते हैं, स्वामी जी मतलब स्वामी जी वो वेद पे बोलेंगे, वो भगवत गीता पे, वो रामायण की बात करेंगे।
देखते हैं,
हम अभी रामायण के विषय पे भी आएंगे कि अभी वो क्या है, लेकिन उससे पहले जो उनके जो प्रभाव थे हमारे राष्ट्रीय नेताओं पे और उनके वक्तव्य थे जो उन्होंने अपने संस्मरणों में लिखा है, अपनी किताबों में लिखा है, उस प्रसंग को थोड़ा युवाओं को जानने की आवश्यकता है, वो बताइए।
यस यस। क्रोनोलॉजिकली शुरू करते हैं।
हाँ, एक एक करके।
बाल गंगाधर तिलक जी, बाल गंगाधर तिलक जी स्वामी विवेकानंद से मिले जब वो प्रवास पे थे।
जी।
अपने रेमिनिसेंस में लिखते हैं, मुझे पुणे जाते हुए एक ट्रेन में मिले, एक हाथ में कमंडलू था, पैसे बिल्कुल नहीं थे। उस समय स्वामी विवेकानंद स्वामी विवेकानंद नहीं बने थे। बाद में स्वामी विवेकानंद जब प्रसिद्ध हो गए तो बाद में वो एक न्यूज़पेपर पढ़ रहे होते तो कहते हैं अरे ये तो वही स्वामी विवेकानंद है जो मेरे से मिले थे।
और फिर बाल गंगाधर तिलक जी स्वामी विवेकानंद से निरंतरता से मिलते हैं, बेलूर मठ भी जाते हैं, और उनके जो संपादक है केसरी, उसके जो संपादक थे वो भी उनसे रेगुलर मिलते थे। और स्वामी विवेकानंद के ऊपर एक रेमेसेंस लिखी गई है, उसमें बाल गंगाधर तिलक अपना पूरा नोट लिखते हैं। दूसरा, महात्मा गांधी, अठारह सौ तिरानवे Swami vivekananda chicago गए, गांधी जी जाते हैं साउथ अफ्रीका, वहां पर थियोसोफिस्ट मिल जाते हैं। थियोसोफिस्ट पूछते हैं भाई कुछ बताओ भारतीयता के बारे में। गांधी जी सोचते हैं भाई क्या बताऊं। दो साल बाद राजयोग पब्लिश हो जाती है अमेरिका में, वहां से मंगवाते हैं, राजयोग पढ़ते हैं, और फिर <coughs> निरंतरता से ये पुस्तक गांधी पढ़ते रहते हैं। चाहे आप यदवड़ा जेल की लिस्ट देख लो।
अच्छा, राजयोग एकमात्र पुस्तक है जो स्वामी जी द्वारा जो है लिखी।
अच्छा हाँ लिखी गई, वो बाद में कंप्लीट वर्क्स में तो वो आ गई, गुडविन का काम है, नाइन वॉल्यूम जो कंप्लीट वर्क्स के हैं वो सारे स्वामी विवेकानंद के ही हैं।
हाँ आगे। जी जी। हाँ।
तो राजयोग बुक के फॉर्म में पहले आ गई थी। तो यदवड़ा जेल की भी जो लिस्ट आप देखेंगे उसमें मिलेगा, और ये सारा आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। Collected works of Mahatma Gandhi ninety eight volumes हैं, ऑनलाइन आपको अवेलेबल हो जाएगा।
हाँ।
महात्मा गांधी की एक पुस्तक है मेरे सत्य के साथ प्रयोग, My experiment with truth, उसमें एक चैप्टर है अ मंथ विद गोखले।
हम्म। truth. हम्म।
उसमें गांधी लिखते हैं क्या मैं पैदल पैदल ही चढ़ चल पड़ा था स्वामी विवेकानंद से मिलने। स्वामी विवेकानंद उस समय अस्वस्थ थे, इसलिए मैं उनसे मिल नहीं पाया। पुनः गांधी जी जाते हैं उन्नीस सौ इक्कीस में बेलूर मठ, हिंदी में भाषण देते हुए बोलते हैं मैं भारत से स्नेह पहले से ही करता था, लेकिन स्वामी विवेकानंद का साहित्य पढ़कर मेरा भारत से स्नेह हजारों गुना और बढ़ गया। गांधी रोमा रोलैंड की लिखी हुई श्री रामकृष्ण परमहंस जी की और स्वामी जी की बायोग्राफी के ऊपर बायोग्राफी पढ़ते हैं। ये कैसे पता लगता है? रोमा रोलैंड, कौन Romain Rolland? French Nobel laureate nineteen fourteen में मिला, उनकी बहन को पत्र लिख रहे हैं और पत्र में लिख रहे हैं कि तुम्हारे भाई तो ऋषि हैं, क्योंकि तुम्हारे भाई की लिखित बायोग्राफी जो स्वामी विवेकानंद के ऊपर है वो मैं पढ़ रहा हूं।
ऐसे है। हम्म।
तो पहले बाल गंगाधर तिलक जी, उसके बाद हम स्वामी विवेकानंद के पढ़ते हैं। सबसे ज्यादा इंपैक्ट अगर किसी एक लाइफ में या स्वामी विवेकानंद का बनाया हुआ प्रोडक्ट कैसा होगा, अगर आप मेरे से पूछेंगे तो वो दो हैं, एक Bhagni Nivedita और एक हम सबके नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस पंद्रह वर्ष की उम्र से अंधकार में जूझ रहे थे, क्या मैं लाइफ में करूं क्या? कौन नेताजी सुभाष चंद्र बोस? जो छोटी सी उम्र में आई सी एस क्लियर कर लेते हैं। कौन नेताजी?
अभी का यू पी एस सी, उस समय का आई सी एस।
यस, उस समय की लिमिटेड सीट्स थी, कैम्ब्रिज में जाके तैयारी करते हैं और क्लियर कर लेते हैं।
हम्म।
कौन नेताजी सुभाष चंद्र बोस? जो दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। कौन नेताजी सुभाष चंद्र बोस? जो ग्यारह से भी ज्यादा बार जेल में गए। कौन नेताजी सुभाष चंद्र बोस? जो सब कुछ पाने के बावजूद भी काबुल होते हुए, मॉस्को होते हुए बर्लिन तक भारत की आजादी मांगते हैं। और फिर वहां पर जब बात नहीं बनती है तो रास बिहारी बोस उनको आ, बुला रहे होते हैं जापान में, तो तुम इंडियन नेशनल आर्मी का ध्वज उठाओ, और वहां पर पहुंचते हैं और इंडियन नेशनल आर्मी मतलब युद्ध के बंदियों में भी जो आर्मी खड़ी कर दे, और स्पष्टता से बोलते हैं, वो रंगून में दिया हुआ उन, उनका भाषण कि you give me blood I shall give you freedom, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। और वो जो उनका गीत I N A का, या कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की तू कौम पे मिटाए जा, चलो दिल्ली पुकारती लाल किले पे गाड़ के लहराए जा लहराए जा। वो सुभाष चंद्र बोस बाबू कहते हैं मैंने भारत को प्रेम करना सीखा स्वामी विवेकानंद को पढ़कर, और स्वामी विवेकानंद को मैंने जाना Bhagni Nivedita के पत्रों से, और अगर आज स्वामी विवेकानंद जीवित होते तो ये सब कुछ छोड़कर मैं उनके चरणों में होता। ये इंपैक्ट सुभाष चंद्र बोस की लाइफ पर। उनकी दो पुस्तकें हैं, पहली An Indian Pilgrim and Unfinished Autobiography, Oxford की पब्लिकेशन है। दूसरा the struggle for India, उसमें सुभाष चंद्र बोस लिखते हैं, सुभाष बाबू, क्या Swami Vivekananda tried to infuse into the new generation a sense of pride in India's past, a faith in India's future and a spirit of self confidence, self respect and self dignity. कि उन्होंने भारतीय नव संतति के अंदर अपने अतीत के प्रति गर्व, अपने भविष्य के प्रति विश्वास, अपने स्वयं में आत्मविश्वास, आत्मसम्मान और आत्मगौरव की भावना जागृत करवाई।
वो नवसंतति खुद सुभाष बाबू हैं, वो देख रहे हैं।
Yes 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 yes
तो आप ये है कि स्वतंत्रता जो आंदोलन था और जो कालखंड था वो पूरा, उसमें किस तरीके से स्वामी स्वामी जी का प्रत्यक्ष प्रभाव है उनके साहित्यों को पढ़ के, उनके जीवन को, उनके किस्से कहानियों से सुन करके ये सारे, क्योंकि सुभाष बाबू जो है वो जीते जागते और इस तरीके के रहे हैं कि मतलब आज भी उनके नाम से रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
yes yes रोंगटे खड़े हो जाते हैं उनकी लाइफ देख के।
उन्होंने हाँ उनके वो पढ़ने के और नाम सुनते से ही जो बचपन से। अच्छा आ, तो ये तो मेरा एक सवाल था आपसे कि स्वामी जी जब आए वेस्ट से और इस तरीके से हम, उन्होंने भारत में जगह जगह उनके कई व्याख्यान हुए, जो अभी का लाहौर का व्याख्यान आ, काफी वो रहा है। आ, तो सवाल था कि वो स्वामी जी कहते हैं कि हिंदू धर्म ही दुनिया का एकमात्र सर्वमान्य धर्म हो सकता है, ऐसा वो क्यों कहते हैं?
Yes. एक तो पश्चिम को अच्छे से देखा, रामकृष्ण परमहंस को देखा, अनुभूति बोलेंगे नहीं ज्यादा, अनुभूति जीवन में, सारी फिलॉसफी पढ़ी, सारे रिलीजन्स के लोगों के साथ रहे। और ये जो आप बात कर रहे हैं, ये जो लेक्चर है स्वामी विवेकानंद का, बड़ा अद्भुत लेक्चर है।
Swami vivekananda कहते हैं Vedanta can only become universal religion.
हम्म, ऐसा क्यों कहते हैं वो?
अब आधार शुरू कर देते हैं।
जी।
पहला आधार, Swami vivekananda कहते हैं वेदांत अकेला है जो किसी व्यक्ति के ऊपर आधारित नहीं है, किसी पुस्तक के ऊपर आधारित नहीं है। This is not based on people but on principles. किसी भी पंथ के एक पैगंबर होते हैं,
अच्छा, यहाँ वो धर्म की बात नहीं कर रहे, पंथ कर रहे, पंथ की बात कर रहे।
धर्म की बात नहीं कर, पंथ की बात कर रहे, पंथ पंथ यस यस हाँ पंथ की बात कर रहे हैं।
हाँ, ये ध्यान रखने की जरूरत है कि वो पंथ की बात हो रही है, सेक्ट की बात हो रही है।
भाई कोई भी हो, हम कितने भी देखते हैं, मतलब पंथ तो कोई भी खड़ा कर सकता, फाउंडर होता है।
हम्म। हाँ, उसका एक फाउंडर होता है। हाँ।
आप भी अपने एक पंथ खड़ा कर सकते हैं और एक पुस्तक लिख सकते हैं, उसके ऊपर लोग चल सकते हैं।
हाँ, हाँ। लिख सकते। हाँ।
Swami vivekananda कहते हैं लेकिन जब किसी पंथ के फाउंडर के ऊपर उसकी हिस्टोरिसिटी पे जब क्वेश्चन होता है और जब उसकी पुस्तक पे क्वेश्चन होता है, तो आपका जो सारा पंथ है वो डिसमेंटल होने लगता है, पिलर हिलने लगता है।
हाँ, वो पिलर हिलने लगता वो बावले हो जाते हैं।
<laughs> यस।
हम्म,
लेकिन अगर आप वेदांत को देखते हैं, वो कहता है एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, the truth is one, the sages call it by different names.
हम्म, वो ऑलरेडी वेदांत में है।
Yes, there is nothing like sin, there is a lower truth and a higher truth. आप अभी लोअर ट्रुथ पे होगे, ठीक है, बाद में आप आगे पहुंच जाएंगे,
हाँ, आपने कुछ पाप नहीं किया।
आप भी सही मार्ग पे हैं, स्टेप नीचे है और ज्यादा पहुंच जाएंगे।
हम्म। स्टेप नीचे हम्म,
तो ये Swami vivekananda का जो ये विषय रखते हुए जो कोर था, कोर ये था क्या जो वेदांत है वो प्रिंसिपल्स पे आधारित है, व्यक्ति पे आधारित नहीं है।
हम्म, हम्म,
इसीलिए वो यूनिवर्सल रिलीजन बन सकता है।
हम्म,
किसी की हिस्टोरिसिटी पे प्रश्न उठाने से उसको दिक्कत नहीं होगी, किसी पुस्तक को जलाने से उसको दिक्कत नहीं होगी। वो तो फिर से बोल देगा ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृधः कस्य सिद्धिना। क्या ईश्वर हर जगह विद्यमान है, सर्वत्र है, कुछ भी अलग नहीं। तो इसलिए Swami vivekananda ने इसकी फाउंडेशन बताई, क्योंकि इसमें वेदांत में ये है, बाकी किसी पंथ में नहीं है। बाकी सभी पंथ एक व्यक्ति है, एक पद्धति है, उसको अपनाओ, उसके ऊपर प्रश्न होगा तो वो डिसमेंटल हो जाएगा। So Vedanta is not based on person but on principles.
On principle. अच्छा, तो अभी जो अ, हम अभी वर्तमान में समय में अभी आप देखेंगे तो हमारे अ, प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, वो अपने हर स्पीच में, या आप कह लीजिए कि हर दूसरे स्पीच में वो स्वामी जी का कुछ ना कुछ कोटेशन या उन उनसे जुड़े हुए कुछ प्रसंग यूज करते हैं।
हम्म
खास करके वो जब देश के युवाओं को संबोधित कर रहे होते हैं तो वो स्वामी जी की बात करते हैं, तो वो अप, उनके अपने जीवन पे भी काफी प्रभाव रहा है और वो बताते हैं। तो किस तरीके से प्रधानमंत्री जी के अ, जो उनका जीवन शैली हो, उनका वक्तव्य शैली हो, उनकी कार्य शैली हो, वो किस तरीके से स्वामी जी से प्रभावित है?
करिए।
जो आप ऐसे कुछ है ना जो जिसे पता चलता है कि अच्छा ये स्वामी जी ऐसा चाहते थे।
हम्म बता सकता हूँ। <coughs> एक तो न्यूज़ एटीन को दिया हुआ एक इंटरव्यू है जिसमें प्रधानमंत्री जी इंटरव्यू के दौरान बोलते हैं कि बारह से बारह चौदह वर्ष की उम्र में पहली बार स्वामी विवेकानंद से उनका परिचय हुआ, उनके साहित्य से।
जी, साहित्य से
स्कूल में कुछ कंपटीशन हो रहा था तो उन्होंने स्वामी विवेकानंद कुछ कोटेशंस पढ़े, उनको बड़े अच्छे लगे और वहां से उनका प्रभाव शुरू हुआ। स्वामी विवेकानंद के साहित्य का उनके जीवन में आना हुआ और वो प्रभाव आज तक है।
आना हो आज तक।
नरेंद्र मोदी जी रामकृष्ण पर मिशन के, जो स्वामी विवेकानंद द्वारा एस्टेब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन है, उनके सन्यासी जो होते हैं उनसे दीक्षित डिसाइपल है।
हम्म, नरेंद्र मोदी।
हाँ, उन, उन्होंने दीक्षा ली हुई है स्वामी जी से। तो ये इम्पैक्ट उनका कंटिन्यू चला। फिर चाहे वो प्राइम मिनिस्टर, ये अपना जब चीफ मिनिस्टर रहे हों, तो विवेकानंद विकास यात्रा संपूर्ण गुजरात में उन्होंने चलाई और उसके समापन का लेक्चर आप सुनिए उनका, क्या कितनी गहराई से उन्होंने स्वामी विवेकानंद को पढ़ा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, महिलाओं को लेकर के, स्किल्ड को लेकर के, ये जितने स्किल्ड जो रोजगार वगैरह का आ रहा है, ये सारे आइडियाज विवेकानंद जी के विचार के भारत किस तरीके से उन्नति करेगा, वो किस तरह, वो आज उनकी कार्यशैली में पता चलता है।
यस यस हम्म हम्म उन्नति कर, यस यस जी।
ये एक एक करके जो है आप रखिए विषय को।
तो एक एंटरप्रेन्योर के उस कार्यक्रम में वो गए, तो वहां पे वो इंस्पायर कर रहे हैं, क्योंकि उस समय जब वो चीफ मिनिस्टर थे तो परिस्थितियां बहुत अच्छी नहीं थी इकोनॉमी की इस देश में।
जी।
तो वो कह रहे हैं कि एक भारत का एक युवा सन्यासी अंधकार के दौर में पश्चिम की छाती पर चढ़कर भारत का विचार की बात कर देता है। तो आज तो हमारे पास उतनी बुरी कंडीशन नहीं है फिर भी।
जी।
तो वो इंस्पायर करने के लिए, मतलब एंटरप्रेन्योर्स को इंस्पायर कर रहे हैं, स्टोरी स्वामी विवेकानंद की बता रहे हैं। तो ये कंटिन्यूटी उनकी रेगुलर आपको देखिए, वो प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद भी, चाहे वो विज्ञान भवन में उनके दिए हुए लेक्चर हों, स्वामी विवेकानंद की शताब्दी।
अच्छा, ये तब का है जब वो साहित्य से परिचय में आए, जब उन्होंने दीक्षा ली, ये तब का है।
यस यस
और जैसे ही कर्म करने का मौका मिला तो उन्होंने उन विषयों को अपने कर्म के माध्यम से लागू करना शुरू किया।
यस तुमसे लागू किया। हाँ, उसके बाद अभी भी आप देखते हैं स्वामी विवेकानंद की जयंती पर वहां पर जाना हो, रामकृष्ण मिशन बेलूर मठ जाना हो, वहां पर स्वामी विवेकानंद के रूम में मेडिटेट करना हो, तो स्वामी विवेकानंद से वो अत्यंत प्रभावित ही नहीं है, बल्कि जीवन में उनकी टीचिंग्स को आत्मसात करा हुआ है उन्होंने।
किया हुआ है। हम्म,
अच्छा, जब स्वामी ये नरेंद्र मोदी जी जब आ, अमेरिका गए तो ओबामा उनसे मिले, तो ओबामा पहले से ही वर्ल्ड पैरेलल रिलीजन्स का बुक रखे हुए हैं।
जी। हम्म,
ये मन की बात में उन्होंने इंस्टेंस बताया था वो पहले, और फिर ओबामा खोल खोल के बता रहे हैं मोदी जी कुछ करने के लिए।
इंस्टेंस बताया, हाँ। वो परिचय बताइए, जो परिचय उन्होंने दिया हाँ, मोदी जी।
यस, ओबामा खुश होके कहते हैं, क्या मैं गर्व से कहता हूं, मैं गर्व से बता रहा हूं आपको, क्या मैं उस शिकागो से आता हूं जहां कभी स्वामी विवेकानंद ने भाषण दिया।
हाँ, भाषण दिया।
अपना परिचय देते हैं, अमेरिका का ex president परिचय।
अपना परिचय देते। Yes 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 yes. और उस समय तो प्रेसिडेंट, उस समय तो वर्तमान प्रेसिडेंट, तो वो विषय रखते हुए तो ये इम्पैक्ट उनके लाइफ में कंटिन्यूटी से दिखता है।
हाँ, उस उस हम्म, अच्छा, अ, अभी क्या है, अब तो काफी देर चर्चा का वो है, अ, एक दो विषय और है, एक दो प्रश्न ये है।
जी।
अ, एक तो है कि अभी पूरा भारत में, भारतवर्ष में, पूरे हर प्रांत में, हर समाज में, पूरा देश अभी प्रभु श्री राममय हो, हो चुका है। आप देखा होगा यात्राएं सब चीज। तो स्वामी जी ने भी अभी आपने जिक्र किया था कि सरयू नदी पे साधु संतों महंतों से उन्होंने खूब प्रसंग सुने, रामचरितमानस खूब सुने, और बाद में उनके वक्तव्यों में, आख्यानों में, व्याख्यानों में वो आता भी है। तो ये बड़ा जिज्ञासा है लोगों में कि आ, सबके श्री राम, क्योंकि राम सबके हैं, और हर ने, सबरी ने अपने हिसाब से देखा, गिलहरी ने अपने हिसाब से देखा, तो स्वामी विवेकानंद के राम कैसे थे?
स्वामी विवेकानंद के माता सीता और राम राष्ट्र के आदर्श थे। हूबहू शब्द बता रहा हूँ। स्वामी विवेकानंद कहते हैं श्री राम और माता सीता भारत के राष्ट्रीय आदर्श हैं।
मतलब सिया राम।
यस। स्वामी विवेकानंद <coughs> पश्चिम में गए दूसरी बार, दूसरे प्रवास में, नाइनटीन नाइंटी का दिया हुआ उनका लेक्चर है रामायण टाइटल पे। पूरा रामायण को पश्चिम को बता रहे हैं, शुरू कर रहे हैं कि हमारे वहां अयोध्या नगरी थी, अवध में, वहां पर राजा दशरथ, उनके पुत्र, तो ऐसा पूरा कहानी बताते हुए लंका तक पूरा हनुमान जी सारा पूरा बताते हैं। फिर इसको कंक्लूड करते हुए फिर बताते हैं कि श्री राम और माता सीता ये राष्ट्र के, भारत राष्ट्र के आदर्श हैं। फिर श्री राम पे पहले बताते हैं he was an ideal son, ideal father, ideal husband, श्रेष्ठ थे, इसलिए मर्यादा पुरुषोत्तम राम।
आइडियल शासक।
यस। और उसके बाद माता सीता के ऊपर आते हैं। स्वामी विवेकानंद कहते हैं कुछ भी फिर से प्रोड्यूस हो सकता है, माता सीता एक ही थी इस दुनिया में, और हर बहन की, हर माँ की इस राष्ट्र में वो आदर्श है। सीता और नहीं आ सकती इस दुनिया में।
मतलब स्वामी जी का लगाव सीता माता के साथ इस तरीके की,
अद्भुत। अगर वो आप वो आप वो पूरा लेक्चर अगर पढ़ लेंगे, वो तो रामायण आपको सिर्फ आप गूगल पे करिए Ramayan complete works of Swami Vivekananda, वही लेक्चर आएगा।
वही लेक्चर
अमेरिका में दिया हुआ लेक्चर है, नाइनटीन नाइंटी का दिया हुआ, एटीन नाइन ये आ, क्या हुआ नाइनटीन हंड्रेड का एग्जैक्ट नाइनटीन हंड्रेड का, फिर तो स्वामी विवेकानंद का नाइनटीन जीरो टू में one nine zero zero nineteen hundred का दिया हुआ लेक्चर है।
नाइनटी।
अद्भुत है। माता सीता को बताते हैं क्या इतना स्नेह स्वामी विवेकानंद का, शायद से मैं बायस्ड हो सकता हूँ, किसी और के लिए नहीं होगा, किसी और, आप नाम मत बोलिएगा क्या उनके प्रति नहीं था, उनके प्रति नहीं था, माता सीता के प्रति।
जी जी।
फिर भारत वापस आते हैं, फिर भारत में दिया हुआ उनका लेक्चर, The sages of India, हमारे महापुरुष, वहां पर फिर प्रभु श्री राम के बारे में बताते हैं, वहां पर फिर माता सीता के बारे में बताते हैं, और अन्य अन्य व्याख्यानों में तो माता सीता और बताते
हाँ, वो कहते भी कि पतन का कारण ये रहा कि हमारी जो है बहन बेटियां जो माताएं थी वो इस तरीके से हुआ, और वो आदर्श चरित्र जो है वो सीता माता को लेकर के आए थे कि क्या उनका आ, वो था स्तर था और कहाँ से वो आया।
हैं। यस, हाँ, यस, अद्भुत, हम्म
तो अच्छा, एक प्रसंग ऐसा है, प्रश्न है और कि हम स्वामी जी की बात करें और भगिनी निवेदिता की बात ना करें तो वो कहीं ना कहीं अधूरा सा कि शरीर की बात तो हुई, आत्मा रह गई।
हम्म यस, हम्म
तो भगिनी निवेदिता मार्गरेट नोबेल से भगिनी निवेदिता बनी और उनका भारत में इतना बड़ा काम स्वामी जी के जाने के बाद है ना, वो मतलब कलकत्ता में जो प्लेग से लेकर के हर चीज साइंस के एस्टेब्लिशमेंट तक उनके जो आज हम नंबर वन इंस्टीट्यूट रैंकिंग में आता है, ये सारा वो वो थोड़ा संक्षिप्त में रख दें तो युवाओं को थोड़ा लगे कि हाँ भगिनी निवेदिता के बारे में।
यस, हम्म सही कहा आपने, क्या स्वामी विवेकानंद को समझा और भगिनी निवेदिता को नहीं समझा, अधूरा रह जाएगा। जैसे सुभाष चंद्र बोस कह रहे हैं कि मैंने भारत को प्रेम करना सीखा स्वामी विवेकानंद को पढ़कर, लेकिन स्वामी विवेकानंद को मैंने समझा भगिनी निवेदिता के पत्रों से।
हम्म। पढ़कर पत्र
हम भी आजकल जब भगिनी निवेदिता ने स्वामी जी की पुस्तक लिखी है the master as I saw him, मैंने अपने गुरु को जैसे देखा, तो उससे ही हम ज्यादा समझ पाते हैं और अद्भुत समझ पाते हैं।
जी sorry अद्भुत।
आपको ये जो अभी जो वीडियो देख रहे हैं, आपको कोई बोले क्या आपको अपनी जगह छोड़कर, अगर आप तमिलनाडु से हैं तो आपको कश्मीर में जाके निस्वार्थ भाव सेवा का काम करना है, कुछ नहीं मिलेगा, तो जाने की ताकत है हमारी?
दिल्ली तक नहीं आ पाएंगे लोग, इतनी सुख सुविधा मिलती है।
कोई दिल्ली वाले को कहे कि यहां से आपको जाना है नॉर्थ ईस्ट, निस्वार्थ भाव से काम करना है, गांव में काम करना है, मणिपुर में, नागालैंड में काम करना है, बड़ा कठिन हो जाएगा।
अरुणाचल प्रदेश में जाके बहुत कठिन
ये तो बहुत छोटी बात है। कोई आपको कहे अफ्रीका के किसी जंगल में जाके काम करना है, गांव में, करोगे? थर्रा जाओगे।
सोचो।
हमारे पास कुछ नहीं है, फिर भी हम डर रहे हैं। भगिनी निवेदिता कौन? भगिनी निवेदिता सत्रह साल की उम्र में टीचर बन जाती हैं, तेईस साल की उम्र में लंदन से सटा हुआ शहर विंबलडन, वहां पर अपना स्कूल एस्टेब्लिश कर लेती हैं। लंदन के इंटेलेक्चुअल सर्कल सीसीएम क्लब में अपना नाम बना लेती हैं।
जाना पहचाना नाम है, तेज वक्तित्व और तेजस्वी वक्तित्व,
यस, जिसके पास पैसा भी है, धन दौलत भी है, she is a prolific speaker, she is a voracious reader, अद्भुत लेखक है, सब कुछ है, और उसके लिए उनको आना है भारत।
बहुत अच्छी ओरेटर है,
भारत कौन? भारत जो उस समय गुलाम है, पराधीन है, किनके द्वारा पराधीन है? उसी लंदन के द्वारा जहां पर वो वो है।
जाओ
लेकिन सिर्फ और सिर्फ गुरु के आह्वान पर वो भारत आ गई। और भारत आती हैं तो स्वामी विवेकानंद उनको शिक्षा और दीक्षा भी देते हैं और निवेदिता नाम भी। और उसके बाद भगिनी निवेदिता को स्वामी विवेकानंद दो कार्य के लिए बुलाते हैं। पहला होता है बहनों की शिक्षा के लिए, दूसरा होता है स्वास्थ्य के लिए। और फिर यहां पर स्कूल शुरू करते हैं। भगिनी निवेदिता के सामने सिर्फ और सिर्फ स्कूल शुरू करेंगे तो पैसा कहां से लाऊंगी, जगह कहां से लाऊंगी, ये चैलेंज, ये तो बहुत बड़ा चैलेंज था उस समय। घर घर जाकर, क्योंकि इतना आतंक रहा भारत में विदेशियों का, आक्रांताओं का, क्या बहनों की शिक्षा के ऊपर बहुत बड़ा आघात हुआ।
आक्रांत
तो Bhagni Nivedita घर घर जाके बता रही है कि तुम अपनी बच्ची को भेजिए, शिक्षा बहुत जरूरी है।
घर से निकलना वो
अगर बहन शिक्षा पाएगी तो इंडिपेंडेंट थिंकिंग होगी, वो अपने स्वतंत्र निर्णय ले पाएगी। स्वामी विवेकानंद कहते हैं एक राष्ट्र जैसे एक पक्षी का एक पंख कितना भी मजबूत हो ऊपर नहीं उठ सकता, ऐसे एक राष्ट्र तब तक आगे नहीं बढ़ सकता जब तक उसकी दोनों पंखे मजबूत नहीं है, जब तक उसमें बराबर बराबर की भागीदारी और बराबर की हिस्सेदारी नहीं होगी।
हाँ, भाई
तो उस काम के लिए वो आई थी और वो निरंतरता से बहनों का स्कूल उन्होंने शुरू किया, तीन बहनों से। निवेदिता स्कूल आज भी वो कलकत्ता में, और आज हम देख रहे हैं देश के प्रतिष्ठित जो कॉलेजेस हैं वो बहनों के नाम से।
भाई
उसकी नींव रखने का काम Bhagni Nivedita ने किया था। बंगाल में प्लेग आ गया eighteen ninety eight, eighteen ninety nine, उस समय Bhagni Nivedita झाड़ू उठा लेती हैं, नालियां साफ करती हैं। जो बच्चियां थी जिनका बहुत जल्दी उनके माता पिता का उनका मृत्यु हो गई थी, उनको पालती है।
बच्चे हाँ, खुद अपने गोद में रखना और वो
फिर स्वामी विवेकानंद के समाधि के बाद nineteen zero two, fourth of July nineteen zero two को स्वामी विवेकानंद अपना शरीर छोड़ते हैं। अब Bhagni Nivedita के सामने चैलेंज था कि उनको गुरु, जिस गुरु के कारण वो सब कुछ छोड़ के आई थी दुनिया, लेकिन गुरु ने व्यक्तिगत प्रेम नहीं जागृत करवाया, गुरु ने राष्ट्र के प्रति प्रेम जागृत करवाया, क्योंकि गुरु का
आह्वान से आ गई थी। एक सच्चे गुरु और एक प्रदर्शक, जो प्रदर्शक है उसका ये यही सबसे विशेष गुण होता है।
यस
यही स्वामी विवेकानंद को बाकियों से अलग करता है, क्योंकि उनके बनाए हुए जो शिष्य थे वो उनके जाने के बाद भी यथास्थिति राष्ट्र निर्माण में लगे रहे, विमुख नहीं हुए।
यस अलग करता है। यस यस उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हो जाता है, आंदोलन शुरू हो जाता है, Bhagni Nivedita भी अपने बाहें ऊपर कर लेती हैं और स्वतंत्रता आंदोलन में कूद जाती हैं।
हाँ। अपने ही लोगों के खिलाफ वो भारत के पक्ष में खड़ा होता।
यस खड़ा हो जाती हैं, क्योंकि भारतीय हैं पूर्ण।
ये स्वामी जी का तेज था,
अन्याय नहीं नहीं उन्होंने देखा कि अन्याय हो रहा है, लोगों को दम, उनको लंदन से लगता था क्या भारत बहुत कंट्रीब्यूट, भारत में बहुत कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। जैसे लोग कहते हैं ना कि ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने भारत को यूनिफाई किया, भारत को जोड़ा।
उसको अपलिफ्ट कर रहे हैं, जोड़ा
भाई जोड़ा या नहीं जोड़ा ये तो किसी को पता नहीं, तोड़ा है ये तो सबको पता है।
नहीं पता। हाँ, आज तक उस पे ही लड़ हम्म
पाकिस्तान बना, बांग्लादेश बना, ये तो सबको पता है, तो जोड़ा या नहीं जोड़ा ये तो पता नहीं, लेकिन तोड़ा जरूर था।
हम्म तोड़ा तोड़ा जरूर।
ये Bhagni Nivedita ने देखा कि दमन करते हैं ये लोग, मार रहे हैं भारतीयों को, अन्याय कर रहे हैं उसके ऊपर। और फिर Bhagni Nivedita मिलती हैं सबसे पहले सुब्रमण्यम भारती से। कौन सुब्रमण्यम भारती? दक्षिण भारत के प्रचंड विद्वान, लेखक, कवि सुब्रमण्यम भारती उस समय श्रृंगार रस की कविताएं लिख रहे होते हैं।
कवि।
उनसे मिलती हैं, कहती हैं अगर कलम में दम है तो भारत माँ के लिए लिखो। श्रृंगार रस की कविताएं लिखने वाले सुब्रमण्यम भारती वीर रस की कविताएं लिखने शुरू कर देते हैं।
ये रस की ये प्रभाव था भगिनी का,
अबिंद्रनाथ टैगोर और नंदलाल बोस से मिलते हैं। कौन नंदलाल बोस? ये जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के सारे चित्र उन्होंने बनाए हैं।
उन्होंने ही बना।
उनसे मिलती है तो कहती हैं बोहेमियन पेंटिंग्स बनाते हो, अगर कलम में दम है तो भारत माँ को रंगो।
रंग
बेड़ियों में जकड़ी हुई भारत माता के चित्र बनते हैं और युवा क्रांतिकारी स्वतंत्रता आंदोलन में कूद जाते हैं। तो ये काम भगिनी निवेदिता, और भगिनी निवेदिता ने भारत भारत का पहला राष्ट्रीय ध्वज किसने बनाया? भगिनी निवेदिता ने बनाया।
Bhagni Nivedita.
आप सिर्फ गूगल करिए, वो वज्र जो उसमें दिखता है, वज्र मतलब इंद्र जी का वज्र जो पराक्रम का प्रतीक है। <coughs> लंदन से आई हुई एक महिला को पता है क्या भारत का ध्वज कैसा होना चाहिए। <coughs> तो वो इंपैक्ट भगिनी निवेदिता का दिखता है। और ये सारा कार्य करते करते उनका भी बहुत छोटी उम्र में एक सौ ग्यारह में उन्होंने भी अपना जीवन भारत में छोड़ा, वापस नहीं गई। वो स्नेह, उनका नाम जो है भगिनी निवेदिता, वो अपने नाम के अनुरूप ही निवेदित हो गई। वो भारत में नहीं जन्मी थी लेकिन भारत के लिए जन्मी थी। रविंद्रनाथ टैगोर उनको लोकमाता कहते हैं। तो ये ये इंपैक्ट स्वामी विवेकानंद का जब उन्होंने लाइफ में देखा ना स्वामी विवेकानंद को, वो इंपैक्ट बाद में दूसरे की लाइफ में देखा।
जी, तो अभी आ, काफी देर से हम लोग चर्चा के अंत में मेरा एक लास्ट जो प्रश्न था वो ये था कि आ, युवाओं को लेकर के जब जैसी स्वामी विवेकानंद इक्वल टू, ऐसे मैथ्स में होता ना equal to, Swami Vivekananda equal to युवा, स्वामी विवेकानंद इक्वल टू युवा, युवाओं को लेकर के जो उनका संदेश रहा है वो काफी उनके सारे व्याख्यानों में मिलेगा आपको, क्योंकि वो भरोसा ही नवसंतति पे करते हैं और वो नवसंतति ही आज यहाँ से लेकर पहले सुभाष चंद्र बोस से शुरू होता है और वो नवसंतति अभी आप नरेंद्र मोदी जी के तौर पे देख रहे हैं। जो अभी नई पीढ़ी है, युवा पीढ़ी है, उनको लेकर के बड़े संक्षिप्त में कॉम्पैक्ट वे में क्या संदेश था जिससे युवाओं मतलब थोड़ा सा आंदोलित हो या आह्लादित हो इस तरीके से?
राष्ट्र को पचहत्तर वर्ष से ज्यादा आजादी के हो गए हैं। राष्ट्र अपना अमृतकाल में प्रवेश कर रहा है। सेवेंटी फाइव इयर्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारा काम करने को है। स्वामी विवेकानंद कहते हैं, my faith is in the younger generation, the modern generation. Out of them will come my workers and they will solve the whole problem like lions. A hundred thousand men and women fired with the zeal of holiness, fortified with an eternal faith in the Lord, nursed to the lion's courage for the sympathy for the poor, the fallen and the downtrodden, will go over the length and the breadth of the land, preaching the gospel of salvation, the gospel of help, the gospel of social rising up, the gospel of equality. ऐसे हजारों नर नारी हमें चाहिए जो ये राष्ट्र के सामने जो आर्थिक तौर पर, सामाजिक तौर पर, स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स में, किसी फील्ड में जो काम है उसको पूर्ण कर सके। और फिर स्वामी विवेकानंद कहते हैं, I do not see into the future, nor do I care to see. क्या मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूं, ना मुझे जरूरत है भविष्यवक्ता बनने की। I do not see into the future, nor do I care to see, but one vision I see clear as lie before me, that the ancient mother has awakened once more, sitting on her throne, rejuvenated, more glorious than ever. Proclaim her to the world with the voice of peace and benediction. क्या ये भारत माता पुनः जगत जननी बनने वाली है? मैं स्पष्टता से देख रहा हूं, ये स्वामी विवेकानंद के शब्द हैं। हमको तय करना पड़ेगा कि हमको कैसे कंट्रीब्यूट करना है। They alone live who live for others, rest are more dead than alive. Expansion is life, contraction is death. सिर्फ वही जीते हैं जो दूसरों के लिए जीते हैं, बाकी तो मृत्यु के समान है। तो ये स्वामी विवेकानंद का विचार था कि ऐसे कुछ लोग मिले जो निस्वार्थ भाव से जो करने करें, और एक मार्गदर्शन चाहिए होता है, एक व्यक्तित्व चाहिए होता है, वो चट्टान की तरह स्वामी विवेकानंद पीछे खड़े।
पीछे का एक लास्ट में एक जो कोटेशन है स्वामी जी का, arise awake and not stop till the goal is reached, इसको सही अर्थों में जो स्वामी जी चाहते थे वो क्या था, वो युवाओं के बीच में आप रख दीजिए।
hmm
ये अंतिम प्रश्न।
ये स्वामी जी का नहीं है, उपनिषद का है, कठोपनिषद से लिया गया है।
लेकिन स्वामी जी के नाम से ही जो है ये किया जाता है, यही क्लियरिटी चाहिए।
कसुर कसुरस्य धारा निशिता दुरात्या दुर्गम पत्सत्य तक्यो वदंती उत्तिष्ठित जागृत प्राप्य वरानि बोधित।
हम्म
क्या पथ दुर्गम है, कांटों से भरा है, सबका है, चैलेंजेस हैं सामने, फिर भी arise awake and stop not till the goal is reached. उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको मत। लक्ष्य एक ही है, make India a spiritual power. बस एक ही काम है, conquer the world with spirituality. Swami Vivekananda कहते हैं। क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं, love can conquer hatred, hatred cannot conquer love. Love can conquer hatred, hatred cannot conquer love. Materialism cannot conquer materialism. Armies, when they try to conquer armies, they only multiply into the brutes of humanity. Therefore, love must conquer hatred. Hatred cannot conquer love.
ये संदेश है स्पष्ट शब्दों में स्वामी जी।
Yes. Therefore, West should be conquered through spirituality. Arise India, awake India, conquer the world with spirituality. Arise India, awake India, conquer the world with spirituality. <coughs> Arise India, awake India, conquer the world with spirituality. ये स्वामी विवेकानंद का विषय था। स्वामी विवेकानंद कहते थे इससे कॉन्कर करो, हाँ
ये मतलब भारत माता के संदेशों को दुनिया के सामने में लेकर के जाना, ये उसका मतलब है, और वो कठोपनिषद से लिया गया है स्वामी जी के उससे।
जाओ, ये आता है। यस।
तो आज का जो चर्चा का विषय था स्वामी जी को लेकर के, अभी युवा दिवस आ रहा है, तो आप सबको युवा दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और स्वामी जी को लेकर के काफी सारी कोटे, उनके कोटेशंस को लेकर के, उनके विषयों को लेकर के जो भ्रांतियां थी, मुझे लगता है कि इस वीडियो के माध्यम से वो सारी चीजें दूर हो जाएंगी। निखिल जी ने उन सारे विषयों को सही अर्थों में रखा। कुछ चीजें जैसे मैं भी अब तक समझ रहा था कि अराइज अवेक वाला कोटेशन स्वामी जी ने दिया था, तो अभी मेरा भी कंसेप्ट थोड़ा क्लियर हो गया। आ, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस विषय के लिए। नमस्कार।